वेलकम एक नमसकार दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है जैसा कि हम बताये थे कि पिछली परिशाओं में हमने एक खंड दो देखा था प्राविदिक कला जिसे टेक्निक अलाट कहा जाता है इंटरमीडियर की परिच्छा का इसका पीपर 22 फरवरी को पेपर से पहले इन महतपुर क्वेश्चन को आप जरूर देख लें यहाँ पर देख सकते हैं कि बिगत परिच्छाओं में पूछे गए प्रस्ण उत्तर है प्राविदिक कला के 99 क्वेश्चन है मैं आई यह क्या क्वेश्चन पूछे गये थे तो चब के केंद्र को अलंकरित करने के टाइम में ज्यादा लगेगा और सटीक एंसर हम सिधे बताएंगे तो सिधा वहीं आपके दिमाग में आएगा आपसन बताएंगे तो कन्फूजन होगा अच्छा यह कि ए तो जो पहले जाएगा दिमाग में वहीं महत पूरें तो केंद्रिया लखन क्वेस्चन दो है सरोत्त बनाना इसका सरवाधिक महत है क्वेश्चन चार है अलेखन में ज्यामेतिक अप्रयोग क्यों होता है तो आलेखन में ज्यामेतिक अप्रयोग होता है निश्चित आकार देने के लिए क्वेश्चन पांच है अलेखन के लिए कौन सा आकार उपयोगत नहीं है तो इसका क्या यह भी पढ़ा था पिछले वीडियो में नहीं पढ़े हैं तो छूख जाएंगे राजस्तानी चित्रकला के उद्वह और विकास में कि सैली की प्रमुख भूमिका है तो मेवाड चित्र सैली का राजस्तान मेवाड में यह तो ठीक है question 8 है पेश्टल रंग किस प्रकार के होते हैं अ facilitating किया है तो इसका सही जवाब है Austhies ì अस्थाई अस्थाई नहीं है पेश्टल है हमाइशा के लिए नहीं है पानी गिरा होग तो और हो जहेगा अगला question 9 है समकोर तो कि से करते तो इसका सभी इंसर है घर जिसका अधार कोड नभ्यंस का होता है जिसका अच्छा जिसका अधार कोड नभ्यंस का होता है सब को पता है नहीं पता है रेखा क्या है तो रेखा क्या है दो मिंदों के बीच के दूरे को रेखा गते हैं क्वेशनी गिया रहा है निमल्खित में दूतियक रंग कौन से है तो दूतियक रंग कौन है लाल नीला पीला तो फ्रात्मिक है अभी जो बताया था किताब के आरंगी आचा दूती एक रंग है ना तो ना रंगी हमने बताया था ना अटाहा न बहूत ऐहता ऩटा प्रागाईति ग्रूप जीरा होगा पालand तो भीमबेड का, अजनटा गूहा मंदिर किस राज में है, तो महराश्च में है, पता ही है, आपको अजनटा इलोरा महराश्च, अजनटा कि किस गूहा मंदिर के मंडब की छत पर सर्शन अलेखन प्राप्श होता है, तो गूहा संख्या 19 दो सोका कुल नारी भृत्ति, चित दर्स प्रमाड है अगला क्वेश्चन है 17 सत्रमा क्वेश्चन है मोनो कलर योजना किसे कहते हैं तो यह एक रंग योजना कहते हैं उत्ता प्रदेश में राज ललित कला एकेडमी कहां है तो लखनव में है अगला उन्निस्वा है तटस्त रंग कौन से है तो सफेद और काला सत्ठ रंग थे अगला है वारली वित्ते चित्र किस राजेसे संबादी थे मिश्वा क्वेश्चन तो मध्धि प्रदेश से वारली वित्ते चित्र तनकूस भींभिटका भी आपका कहां है कमेंच कर के बताईएceans गा तनकूस कुंडली चित्र किस छेत्र में है तो होधी गुलेर है किसके सासन काल में हम जानामा का चित्रांकन हुआ है तो अकबर के काल में हम जानामा का चित्रांकन हुआ है आगे देखते हैं क्वेस्टन नमर चो बीश राजा रभी वर्मा के चित्रों का बड़ा संग्रा कहां पे है तो सही जवाब है चित्रा आठ गैलरी त्रिवेंद्रम के ही थे ना अगला 25 वा है खजुराहों का विख्यात मंदिर किस प्रांत में है तो मद्यप्रदेश में है ने कितना ग्वेश्चन कर लिया है एक बटा चार 25 प्रचेंट रो गया 25 और बचे हैं 24 यह भचे हैं ठंडा रंग कौन सा है तो इसका सही जवाब है नीला ठंडा रंग है जबकि पीला लाल कला आपका क्या है गर्म रंग कला तो तटस्त रंग में आ जाता है उसमें किसको मिला दोके तो सबको साफ कर देगा बाधामी गुफा कहां पाया जाता है तो बाधामी गुफा कहां पाया जाता है आई होल में कहां किस होल में आई होल में उस बुद्पूर पदानमंत्री का नाम बता है जो चित्रकार भी था तो बीपी सिंग चित्रकार भी थे चित्रकला किस्ञणी में आती है तो द्रिस छीत्र में गारह रंग भिस यह कर दर्राने के लिए होता है तो घंत्वा टमन पेपर का प्रुप किस माध्य में होता है तो 50 माध्य में तैल चीत्रन स्यर्ण को प्रयूग होता है थायम इंद्रम ऑदर्म के विद्विंति अकर्व प्रिविवु तो चित्र को उभारने में थाया और प्रकार की चित्र में BMKA है चित्र को उभारने में ैं क्विश्चन-36 है अजंता के च्ट्रों का प्रकार निम्लिकित में से कौन सा है तो भीत्ती चित्र है अलनता- ideia लूरा गजी गामे किस की किस की क्रिति है तो किस की किस की है एम एफ हुसाइन की याद रखे है अगला कुशन है अधुनिक भार्ति कला का दूसरा दर कब शुरू हुआ तो स्वतनता प्रप्ति के पस्छा चाथ 49 है भीम बेट का गुफा चितरभात के किस प्रदेश में हैं हमने उस्तेट में किया है तो वाज्चान रचीत पुस्तक काम सुत्र का ल और टेड़ा है अग्ला ओछ्षेन वार्ति चित्त क्ला में मानौ देहाकृति को कितने भागों मुझेष्ध की स्थापनीष म। अगला है 1605 की रागमाला चितर राजस्तान की किसकला सैली की अंतरगत बनाए गए गए तो मेवार सैली, अगला है कलप शुत्र के लगों चितर किससे सम्दित है तो जैन धर्मसी, अब्दुल्रहमान 46 क्वेश्चन है, अब्दुल्रहमान चुगताई निमलकित में से किससे स मन्दित है तो बंगाल चित्रकला सैली से अगला question है बंगाल चित्रकला क्शेली के प्रमुक चित्रकान कौन थे 47 वाल थे तो कौन थे अबबानी इंद्रनाथ ठाकोर अमरिता सेरगिल के चित्रों का विसाल संगरा कहा नहीं दिल्ली हुआ अगला कवेष्चिन है black park केप्राप्त प्रसित निर्तिया अंगना की मुरति की दातू से बनी है तो सही जवाब है कार से सी 15 वा करी CC ऑफ चीत्र घीध गोवींद किसकी रिती है तो किसकी है छित्र घीध कोवींदा गुऽंत किसकी है लेकिन सित्र गोध गवाबींद क से बता देंगे, पचास कैचें होगे, आधा होगे, आधा बचा है, अगला है क्यावन मदुबनी चितर गळा भाहत के किस राजे से, तो बिहार से है, क्वेशन बावन है भाहरती आधुनी कला के कलाकारों के, सास्तिरी कला का प्रतिनिदी चितर गार कौन नहीं है, तो कौन नहीं है पूछा है रविन्दा टेगोर नहीं है जबकि नंदल बोस असित कुमार हलदर और निंद्र नार टेगोर हैं अगला कोशन है आधुनिक भारतिकला का नविन्द और कब आरम होता है तो कब होता है वर्तमान काल में आधुनिक भारतिकला का नविन्द और आरम होता है सूपरसित चित्र बनी ठनी किस चित्र सेली पर आधारित है तो किसंगर सेली पर है बनी ठनी चित्गला में रंग के कितने माध्यम प्रयोग होते हैं तो चित्गला में रंग के दो माध्यम प्रयोग होते हैं Q56 है, फर्स के माद्यम को सजाने के लिए कौन से हिकाई है? तो फूल पत्ती दथा कलिया प्राक्तिक अलेखन को किस प्राकार कर सक बनाएंगे तो विबित समायोजन के द्वारा Q58 है, अलेखन का सबसे महत्पूर्ण अंग कौन सा है? जो उसे समपूरता पदरन करता है प्रियुग होना चाहिए, तो इसका सही जवाब है आलेखन में, सादाड़त मीरोधी रंग का प्रियुग होना चाहिए, कुश्चन साट है, रजाई के आलेखन के लिए कौनसा आकार उपयुक्त होगा, तो आयताकार गर्म रंग कौन सा है तो लाल आपका गर्म है जबकि हरा निला और काला आपका ठंडा रंग है जब सीतल है काला को भी कभी कभी दे देता है गर्म रंग लेकिन काला क्या है तटस्त रंग है न तो ठंडा न तो गर्म काला और सफेद आपसन में जैसा रहेगा वैसा करेंगे तो याद रखे कभी-कभी ठंडा कभी-कभी गर्म में भी आ जाता है काला आपसन में वैसा रहे ना रहे कोई तो काला मार दिजेगा रंगों का कौन समध्य हम पारदर्सी होता है अगला कुश्चन है 63 किनारी डिजाइन का प्योग किया जाता है तो साड़ी के किनारी के लिए 64 है डिजाइन को अलेखन कहते है क्योंकि क्योंकि इसमें प्रारूप बनाना अवस्यक होता है नीले रंग में कौन सा रंग मिलाने पर बैगनी रंग हो जाता है तो नीले रंग में आपका लाल रंग मिलाने से बैगनी हो जाता है नील नील बैगनी कौन से नंबर की पेंसिल गहरी चलती है तो गहरी चल कौन चलेगे बी वाला गहरी चलती है बी क्यों एच भी नहीं बी एच नहीं टू एच नहीं एच नहीं बी बारी ग्रेखा बनाने के लिए कौन से नमर का प्रियोग करते हैं तो बारी ग्रेखा बनाने के लिए हम करेंगे एक नमर का फैब्रिक पेंटिंग के लिए से कौन सा माध्यम उप्योगत है तो आक्रेलिक रंत फैब्रिक पेंड किले एक्रेलिक रंत जाईंटर cocktail गोर को कितने बादा गया चार कोल क्या गया है तो ग्रेफ हाइट अगला question है कौन से pencil से बनाएगी रेखा अधिक काली होगी तो अभी हमने पढ़ा की B होती है तो pencil गहरी चलती है लेकिन सबसे-बनाएगी रेखा अधिक काली होगी तो अधिक काली क्या होगी आपका B नहीं दिया है तो क्या होगा टूबी तो उससे भी ज़्यादा हो जाएगा ना तो ही किसी मूल या मुख्य रंका सेड़ बनाने के लिए किस रंका प्रयोग किया जाता है तो मूल रंका सेड़ बनाने के लिए काली रंका प्रयोग किया जाता है मलब सेड़ मलब बारे-बारे काला रंग ने सफेद कैसे काला रंपनीबा तबजन आई हरा रंग ने तुरूप कौन सा प्रभाव डालता है तो ठंडा प्रभाव डालता है मतलब हरा रंग की प्रक्तिक कैसी है ठंडी है लाल रंग का मिला जाए तो लाल रंग में कौन सा रंग मिला जाए तो वह नरंगी ह लाल में पीला मिलाओ तो क्या हो जाए लाय कहा क्या हो जाएगा नरंगी हो जाएगा नरंगी हो जाएगा लापी नहीं कला है सत्यगहत्वित जल रंग कच्ईत बनणे कि कौन सा गज्वधप्हच Всем और फॉट्म का रांहें इंद्रधनूस पर नहीं है तो क्यानाई भूरा नहीं है ना अ भॉडुवानियाफिलनाला नहीं बहुंधार का जाता है तो चेटिंद्रनाथ मझा ज़ाता है संत चित्रकार मजूमदार को छेते निरनाथ अस सीमा है बंगाल कला के जगरिती अंदुलरन के प्रवर्तक कौन थे तो कौन थे कौन थे कौन थे आवानिंद्र नाठा गुरु कई बनना मागया किस समकालिन चित्रकार ने एक फिल्म इस्टार के चित्रों के सेंखला बनाई तो एफ एफ हुसान ने कुष्चन 82 है भाहरत में कमपनी साहली का प्रयोग प्रमुकेंद्र कह उन्था पतना कमपनी चित्रकणा की ऊहली है तो पहाड़ी चित्रकला की 84 पंच मारी गुफा के इस प्रदेस में तो इंपी में एम पी मतला माध्यप्र たस अगला है तीसरी सताब्दी सपुर्व से चटी सताब्दी AD में कौन सी कला संस्किती भारती कला इतिया स्वान यूक के नाम से जाने जाते हैं तो बाउध कला संस्किती तीसरी सताब्दी SB से चटी सताब्दी AD तक कांगला साली का सनुच्छा कौन था तो महाराज संसार चंद्र महाराज संसार चंद्र अगला है इंदर दोनुस का पांचमा रंग कौन सा है बै नी आ ह पी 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 पीला पीला या भी आई बी जी वाई तो पीला वाई यलो अगला है 88 प्राइगयतिक हासिक प्राइगयति ऐसी काल के मानों ने अपनी दिन चर्या के चित्रों को कहां ब्यक्ति गया है तो गुफाओं के वित्तियों पर मतलब वहीं देवाल पर अगला है बोधिसत्व पद्यपाणी चित्र अजन्ता के किस गुफा में प्राप्त है तो गुफा मंदिर एक में गुफा मंदिर एक एक्यान भी है अधनिक भारती पुनर जागरन का पथम चित्रकार किसे कहा जाता है कहां केते हैं त्रिवेंद्रम के अगला है वाजसायन के किस प्राचिन ग्रांद में चित्र गला के लिए आलेख के सब्दगा प्रयोक किया गया है तो कामसूत्र में और उसी में क्या है छाप प्रकार के मानव चित्रों को बताया गया है तिरान बे है जल रंका चित्र बनाते समय किस ब्रस काप्रिक करना चाहिए तो सेव बंपना होता है तो कैसे करेंगे संधास का करेंगे वस्तू इस्मिति जियामिति मुकतास्त िस्मिति से विना देखें के अगला पंचान भी है अनूद्रिस अनुद्रिस या फिर परस्पेक्ट्यु इस्थ अनूभणी का बहुद करातीग साथ राल तो दूरा आपने चितर शाला बने अठानवे पूर महध्य में मद्ध काले नवधी की चेतर काला में पाल चीतर साली के मुख्य विसे किस धर्म क्याद आ रही था तो बहुत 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 जहांगीर बहुत यह सब याद रखी अवानी इंदर नाट तेगो काम सूत्रवासा है ने समें में सा आएगा इसमें ती चित्रण समकालिन चित्रगार जामनी राय ने किस का किस चैली का इंतर गार चित्रण किया है तो यह है लोकला जामनी राय लोकला कितना हो गया हमने खतम कर लिया पंदर सुला मिनिट में आपका सौव क्वेश्चन नैंटी नाइन इसलिया कि ट्रेक्स न लगे तो आईए आपको क्वेश्चन कैसा लहां पहुत ही महत्पूर है इसको छोड़िये का नहीं दो बार तिन बार चार बार पाच बार चार बार साथ बार आठ जब तक पूरा रट न जाए इसको छोड़िये नहीं मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अगले अगले टापिक के साथ मिलेंगे अगले टापिक के साथ जिसका नाम है मापनी उसके साथ हम मिलते हैं तब तक के लिए आप जय हैं जय भारत कैसा लगा कमेंट करिक बताईए से ही educational वीडियो आने वीडियो पहुचता रहे हैं